इस अफ़ते होगा स्वाद के साथ पदी बत्नी का विश्वास करवा चौत के त्योहार में होगी स्वाद की बहार और कुकिंग के साथ मस्ती डाउनलोड करने आएंगे संजीव कपूर के किचन में मिकी वाइरस कुकिंग के मैरत्वान में खिलाली करेंगे फुल ओन धवाद नई नई रेसिपीज नई नई स्वाद का कबार खाना पकाना नाचना गाना हसी के मसाले कुकिंग का जोश सब कुछ होगा इस अफ़ते संजीव कपूर के किचन खिलाली में जब मैं हमारे स्वाद के महारती ढून रहा था तो मेरी मुलाकात हुई एक एसी किचन खिलाली से जिनका जहरा उनकी उमर से मेल नहीं खाता और उनका नाम वो तो ना उनके जहरे से मेल खाता है और ना ही उनकी उमर से तो मैं बुलाना जाहता हूँ पेपी नरूला को मेरा नाम बेबी नरूला है, मैं 47 यह ओल हूँ I am a cooking teacher by profession cooking करने से जादा मुझे अपनी knowledge शेयर करना अच्छा लगता है मुझे अपने स्टूडन्स के साथ बात करना बहुत अच्छा लगता है को एक passion है सीखने का बहुत ज़ादा और वोही इसी चीज को सिखाने का भी same passion है बेबी बहुत हसमुख है, सिबको हसाती रहती है इस शो में मैं सिर्फ फन करने आई हूँ कुछ सीखने आई हूँ, कुछ सिखाने आई हूँ इस शो में तो मैं अभी से जीत गई हूँ क्योंकि मैं Sanjiv जी से मिलोगी ओके शेफ जी आरही हूँ, यह तो कुछ सीख के जाओगी या कुछ सिखा जाओगी देखते है किस में कितना है दम है पहले तो मुझी बताओ कि एक नाम होता है, एक निकनेम होता है तो आपका नाम रखना भूल गया है मतलब बेबी पर छोड़ दिया नहीं मेरा निकनेम बेबी है वैसे आइम परमंदर बट मेरेको सारे बेबी नुला करके सब लोग बेबी नुला कर गयाते हैं क्या वाता है ठीक है तुसी की कहन दियो और इंदर जी सार मेरी बेबी आगी है अचा एक बड़ा दो दाईया आपने ऐसा का था कि आप मुझे मिल लेंगी तो फिर हार जीत के कोई माइन नहीं नहीं बस मैंने मिल लिया मैं जीत गई जी शेफ को तो हराना ही है रिंग में आपका स्वागत है थैंक यू आपको मुकाबला करना होगा हमारे एक ऐसे सुपर शेफ से जिनकी डिशिज में और उनकी डिक्ष्णरी में हार शबदी नहीं है स्वागत कीजे सुपर शेफ अजे चोप्रा का हेलो जी विल्कम जी थैंक यू सो मच बई एक बात बदायता हूं कि अगर आप मेंसे जो कोई आज जीतेगा उसे मिलेगा स्वाद के सरताज का खिताब उसके साथ साथ एक बड़ा सा गिफ्ट हैंपर और आपकी किचिन के लिए एक मिस्ट्री किचिन अप्लाइंस और अग दूसरा आपको मौका मिलेगा अपनी रेसिपी शेयर करने का तुनिया भर से चम्मच भर जाएका पेश किया जाए आपने चिकन टिका मसाला बनाया आपको यह तो डेफिनेटली नहीं बता था कि मेरे साथ आपके टक्कर होने वादी है चपे-चपे चाने है शेफ मैंने दिली के सिरफ इस जिश को जानने के लिए आप हमारे गर तो है नहीं आपके बिल्कुल नहीं बेबी जी के गर नहीं गए आज वो चिकन टेस्ट कर लिया तो एक और एक्सपिरेंस हो गया चिकन टिकका मसाला आपकी डिश है चलिए नियम उनसार बेबी जी आपको एक असिस्टेंट मिलेगा अगर मैं आपको अफेंड ना करूँ मुझे उफेंड नहीं मुझे क्यों ओफेंड करेगी आप सब को ले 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 ने वो नहीं में मेंगा कई बार की बार हमारे शो में यह पहली baar हो रहा है कि यहां पर आके किसी ने असिस्टेंट की एल बगा के लिए मना किया हो तो एक बात बताएता हूं आपको बीजी अगर आपने किसी को असिस्टेंट नहीं चुना उसका हार जीत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ाएगा ये डिश बनाने में आपको कितना वक्त है एक घंटा एक घंटा ये डिश बनाने के लिए आपको मिलेगा पूरा एक घंटा और गॉंग बजाते ही समय की चक्की शुरू हो जाएगी All the best All the best All the best आपका समय शुरू होता है अब जब मेरको संजीव कुपूर जी ने मुझे हलपर के लिए पूछा तो मैंने साफ मना कर दिया तककर तो बराबरी की होनी चाहिए बिशक वो फाइस्टार के शेफ है तो मैं कम थोड़ी हूँ तो मेको सिंगल हैंडिटी कर ना था और वो सिंगल हैंडिट कर रहे हैं तो लूप दो तो भाण पेखिया है है कि छीकंटिक्का मसाला बना दिया है जिसमें मैंने चिकन को वाल एंड सॉल्ट के साथ मैरिनेट करा है और एक पान में थोड़ा सा बटर उसमें मेर को चॉपट अनियंस को साटे करना है इसücken तिकका को मैंने marinate किया है और इसको करीबन 15-20 मिन इसको करें और इसको में अर को में ग घें ज douर आप हो जो दही का space उसके बाद कुछ होरोगाあ, उ मैं आपको बताऊँगा जो दही का मेरनेट होगा, उसके बाद कुछ और होगा, हमें आपको बताऊँगा. एक पोल में थोड़ी सी फ्रेश ट्माटो प्यूरी, इन ट्मेटोस को मैंने बीट करके और उनको स्ट्रेंग करा आवगा. इसी बोल में आदिंग रेडिमेट ट्माटो प्यूरी, और रेच रेट कलर, और इसमें मैं थोड़ी सी क्रीम डार रही हूं. और इसमें मैं थोड़ा सा डारी हूं सॉल, और रेचिली पावडर. इस मिक्स्चर को मैं अपने सॉटेड अनियंस में डालूंगी और इसको फिर मैं ढख के सिमर करने के लिए रख दूंगी. चिकन टिकका का सेकेंड मैरिनेट बनाने के लिए सरसों के तेल को थोड़ा सा गरम किया है, उसमें मैं हल्दी डाल रहा हूं, लाल मिर्च पावडर डालूंगा, और साथ ही डालूंगा थोड़ा धनिया पावडर. यह दूसरा मैरिनेशन जो है यह चिकन को कोट करेगा और जब ऐसे पकाऊंगा तो एक अच्छा फ्लेवर एक अच्छा टेक्च्चर देगा, यह सेम मैरिनेशन पनीर टिकका क्ले भी आप बना सकते हैं, यह जो मैं ग्रेवी बना रही हूं, यह आदी मैं वेजटेरियन बन जो मैं इस पेशली डेली से लेकिया ही हो अपने साथ जिसमें मैं चिकन को करूंगी, अब इस ग्रेवी मैं अपना मेरिनेटर चिकन डाल रही हूं, जिसको मैं पेले से ही मेरिनेट करके रखाया है, और इसको मैंने कवर कर तब तक को करना है जब तक यह 90 परसंट को सेम ग्रेवी में पनी टिक का मसाला भी बन सकता है, हम भी बनाएंगे आदा घंटा हो चुका है, जल्दी कीजे तब से पहले ग्रेवी बना लते हैं उसके बाद आपको परतिल जाएगा तबा मसाला के लिए मैंने सारे मोटे मसाले, दाल चीनी, तुखा हरा धनिया, साबुत, छोटी लाइची, मोटी लाइची, टॉंग, इनको मैंने ड्राइ रोस्ट कर रहा है और इनको मैं दर्दरा पीस लूंगी जो मेरा चिकन पक्राए है ताही मैं बतागा अपना ठेवा अपना ताव मसाला डाला है न supporting लोटी यथी बिविजी की चलता तिखी पंजाबी मिर्चां मिर्च टिखी POL्जाबी मिर्चा तिखी पञ्जाबी मिर्चें देगे घगा हिजया श्डां श्डां यथी हांयदा स करेंए रिए पर टॉरों के शिक्ता आताओ और सिरे एश्श परियों परा के फडिक अन्हें और शिक Πार घरिए अंठरादां में जिए इसे तो में पड़िए कि मुझे तो नहीं पता सकता ह। अब इसे दो चीज़ को सकती हैं एक तो यह Admiral की बड़ात को इस जा एके कहुत्रा यह की इत्यार्टाया बने अस्तरा यह कि उतना भूल साथ जबरदस ना वरे है कि भूदेगो शेह बाड़े कुछा कर रहे जब निया एक शेप मेरे को 2 ला ले बाहर जाड़ा है यही है यही है breeze डो बॉपस आरहा हूं? दो मिन्समें वाफिस आरहा हूं ते क्यो जाना है? क्यो जाना है? डोपस आउने में जरले I am 2 minutes में जाता हूं उसके बाद आपको purpose अपने आप समझ में आजाएगा दासे दे ना बक्ता जो तेखेंगे जी अपर यही है, दो मिनिट का समया को मिलता है, मैं यह चेक कर लूँगा, बिल्कुल पदा नहीं क्या हो रहा है जी? यह दो मिनिट की महलत किसलिए मांगी है? कोई बात नहीं, दो मिनिट की महलत तो फुटबॉल के मैचे मी मिल जाती है आगे जी आप अच्छा शेफ अजे, ये सर, वो तो सब ठीक है, लेकिन आप बाहर दो मिनिट की महलत आपने क्यों वांगे थी? वो कह रहे हैं कि रेसिपी देखने गये थे? एक काम करते हैं, बुला लेते हैं बुला लेते हैं आईए आप अच्छा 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 मतलब आप यह गह रहे हैं कि अगर अवन नहीं हो तो केक नहीं बन सकता नहीं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं है यह एक और थेंटिक तरीका है बनाने का और अगर मुझे एक इतने बढ़िया कुक के साथ मुकावला करना है तो कहीं नहीं तो अपना टच दालना पड़ेगा और वो तच शायद इससे आ सकता था यह तो अभी पर्शालिटी वही नहीं पर्शालिटी कैसे वही अगर मैं मांगती मेरे को मिलती बिल्कुल अभी मिल जाएगी अगर आप चाहें तो इसमें यूज कर सकती है वापसे बनाईए जिकंटिक मसाला कॉंटेस्ट यह है कि किस के दिश में स्वाज जादा होगा कैसे वनाते से नहीं वता हुट वह तरीक से बना रहे है और आप घरेलू तरीक से बना रहे है और आप ग्रेलू तरीक से बना यह ज़गर ऑगराद तो ही क्योंकि जो smoky एफेक्ट उनके फूड में आएगा वो तोड़ा सायद मेरे फू के बिनावी बन सकता है लास्ट 15 मिनेट जल्दी कीजे वेल चिकन टिकका में बनाया है उसको मैं जो मसाला ग्रेवी उसमें पका रहा हूं और इसको में सर्फ करूंगा मिस्सी रोटी के साथ पंजाबियों में मिस्सी रोटी तो खेर सबी जानते हैं कि बड़ी फेमस होती है आखरी पांच मिनेट खाना सर्फ कर देना शुरू कर देना चाहिए आपको मेरी हिदायत यह हो ये चिकन टिकका मसाला के साथ मैं पुदीना परांथा बनारी हूं जो की एकम्पनिमेंट है इसका इसके साथ आप लुच्छी सर्फ कर सकते हैं नान सर्फ कर सकते हैं लास्ट 10 सेकंड्स 10 9 8 7 8 5 5 4 5 5 6 6 7 8 8 9 10 10 11 11 11 12 11 12 12 12 12 13 15 14 11 12 15 11 12 14 13 14 14 14 15 पुदीना पराथा वेवी जी जो चिकन टिका मसाला आपने मनाया है हां जी प्रणावा इसके अंदे रोमा जो चिकन है वो पूरी तरह से मेल्ट इन माउथ मुँमें घुल रहा है मसाले जो है ना बहुत जादा ना बहुत कम मैं उमीद कर रहा था कि जो पंजाबी स्टाइल है वो थोड़ा सा जादा होगा जो हरी मिर्च आपने डाली थी मुझे लग रहा था कि ओ हरी मिर्च आएंगी निखर के लेकिन उतनी नहीं आ रही लेकिन एक चीज़ बहायता हूं कि यह परांठे में नंबर देने होते मुझे तो मैं आपको देता थेड़ सारे नंबर लेकिन मुझे देने हैं इसके अंदर नंबर आपको मिलते हैं दस में से नांक! आपको मैं अच्छा नंबर चिकंडिक का मसाला शेफ अजे चोपला आपने बनाया ऐसे लगता है इसे बढ़िया रेस्टरॉंट में खा रहे है बीचे कोई अच्छा शेफ है जो बना रहा है बड़े प्यार के साथ बना रहा है कसूरी मेथी का बड़ा अच्छा है, प्लेवर उसके अंदर अच्छा है, जो कमाल मुझे दिख रहा है, वो यह है, फ्रेश टमाटो का टेक्स्च्चर और रिच टमाटो टेस्ट टमाटो प्यूरिस है, शेफ आजे चोफड़ा, आपको इस चिकन टिक का मसाला में मिलते हैं, तस में से, चले नोइफ, व यहां मैं आख, वैल दान, वैल दान, वैल दान, थैंक यू शेफ, बैदो की आपने जो चिकन टिकए बनाया है, विरी ओनस्ली ये चिकन टिका की रसेपी मैं अपने र्स्टरांट में आपने होटिल में शुरू करूं। किल से, क्या बात हैं व मैं सही बता रहा हूँ, मैंने एक नई रेसिपी सीखी है, जब आप इतना कुछ दे चुकी हैं इस कम्यूनिटी को, अपने परिवार को, तो ये आज से आपका हूँ. अजय जोपड़ा वाली सारी दुनिया खाती है, बेबी जी वाली आप मज़े लिजेए, बेबी जी के और से, आपके लिए पेश है, नोट के जिए, बनाईये, खाये, खिलाईये, चिकन टिकका मसाला बनाने के लिए, 250 ग्राम स्थाय मुनलस चाहिए, दो प्यास जो छोटे क कटा हूँ, पिंच ओफ औरंज रेड कलर, चिकन को अच्छी तरह वाश करके उस पे थोड़ा सा नमक और ओल लगाके उसको एक घंटे के लिए लग देना है, जिसमें हमारे को थोड़े से मक्षन के अंदर, अनियन्स और जिंजर गालिक को सौटे करना है, उसके बाद हमने रेडिमे टिमाटो प्यूरी, रेड चिली पाउडर और कलर डालना है, चिकन के पीसे डाल कर उसको एक दो मिनट के लिए सौटे करना है, और क्रीम डाल के उसको ठक के पकाना है, जब तक वो 90% कोक हो जाए, तवा मसाला के लिए मैंने सारे मोटे मसाले, डाल चिली, तुख लॉंग, इनको मैंने ड्राइ रोस्ट करे और इनको मैं दरदरा पीस लूँगी, उसके बाद फिर उसमें तवा मसाला अंकवर करके उसको तब तक पकाने है, जब तक वो घी छोड़ जाए, फिर उसको हरीच मिर्चे और फ्रेशली ग्राउंड पेपर से गानिश करके लच लॉए बांट वाद रोज़ बांट यूजिए प्रेशन इनको मिर्चे मीजिए, भीजिए, प्रेशली पालाई, आम समक्राइब तक में निव पाले प्रूप तक चाहना विजिए तक वाद ओसे लुझान अजा करे दो लॉड़ुशिए, प्रिए, बालेंग पालेंग, उ